Dear student, Assalamu alaikum. Welcome to in lecture number one. Friend, आज का जो lecture है वो lecture number one है। सब्जेक्ट जो है वो design of hydraulic structure है, सी ई चार सौ तेरह कोड है इसका। तो इस सब्जेक्ट में हम आज डाइवर्जन हेडवर्क्स डिस्कस करेंगे कि डाइवर्जन हेडवर्क्स क्या होते हैं और इसकी डिफिनीशन क्या है और इसकी रिक्वायरमेंट क्या है और इसकी एप्लीकेशंस क्या है, वो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले डिफिनीशन की तरफ चलते हैं कि इसकी डिफिनीशन क्या है। तो डिफिनीशन में लिखा हुआ है डाइवर्जन हेडवर्क्स। तो सबसे पहले हेडवर्क की डिफिनीशन पढ़ते हैं। Headwork any hydraulic structure which supplies water to the off taking canal is called a headwork. इसके कहने का मतलब ये है कि हेडवर्क वो hydraulic structure होता है जो पानी को सप्लाई करता है ऑफ टेकिंग कैनाल की तरफ। ऑफ टेकिंग कैनाल अब क्या होता है? ऑफ टेकिंग कैनाल यानी अगर ये एक रिजर्वायर है और इस रिजर्वायर से आपने जो है ना यहाँ तक ये कैनाल है, इससे किनारे पे है, तो इस रिजर्वायर से इस कैनाल तक अगर आपने पानी को सप्लाई करना है तो आप डाइवर्जन हेडवर्क्स बनाएंगे। ऑफ टेकिंग कैनाल मीन थोड़ा सा दूर, यानी दूर, ऑफ टेकिंग मीन दूर, ठीक है। दूर कैनाल तक अगर आपने पानी को सप्लाई करना हो तो आप एक hydraulic structure बनाएंगे, तो उसी के थ्रू आउट आप पानी सप्लाई कर सकते हैं। तो this is called diversion headwork. ये थोड़ा सा ऑफ टेकिंग कैनाल में डायग्रामेटिकली आपको दिखाता हूँ कि क्या होता है। इधर अगर आप देख ले, ये हमारे साथ ये हमारे साथ ये एक रिजर्वायर है, ठीक है। ये एक रिजर्वायर है, रिवर है या कैनाल रिजर्वायर है, ठीक है। यहाँ से हमने पानी सप्लाई करना है इस कैनाल तक। ये ऑफ टेकिंग कैनाल है, ये क्या है? ये ऑफ टेकिंग कैनाल है, दूर है, ठीक है। तो इससे हमने यहाँ तक पानी सप्लाई करना है, तो हम ये जो है ना ये स्ट्रक्चर जो बनाते हैं this is called diversion headwork, ठीक है। तो ये डाइवर्जन हेडवर्क की क्या है, ये एक लेआउट है। ये थोड़ा सा मैं बाद में आपको समझाऊंगा, पहले इसकी डिफिनीशन पढ़ते हैं कि क्या है। तो उम्मीद कर तो आप समझ गए होंगे कि डाइवर्जन हेडवर्क क्या होता है। अब types of diver types of headworks, headworks की कई टाइप है। तो एक को स्टोरेज हेडवर्क कहते हैं, दूसरे को डाइवर्जन हेडवर्क कहते हैं। यानी एक पानी को स्टोर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और दूसरा डाइवर्ट करने के लिए, मोड़ने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। स्टोरेज हेडवर्क क्या होता है? A storage headwork कंप्राइजेस पर मुश्तमिल होता है the construction of a dam of the weir ठीक है? जो स्टोरेज हेड वर्क होता है, वो मुश्तमिल होता है the construction of a dam dam की कंस्ट्रक्शन के ऊपर ऑन दी वेयर वेयर अब वेयर क्या होता है? वेयर एक कुछ भी नहीं होता है, एक वर्टिकल दीवार होता है, ठीक है? इसकी डिफिनीशन आगे पढ़ेंगे, हमने लिखा है डिटेल से पढ़ेंगे, ठीक है? आपको इतना पता होना चाहिए कि वेयर क्या होता है, ठीक है? वेयर एक वर्टिकल दीवार होती है। अब है it stores water during the period of excess supplies and release it when demand overtakes available supply. ये कह रहे हैं कि स्टोरेज हेडवर्क वो हेडवर्क होता है, ठीक है, जो पानी को स्टोर करता है। कब स्टोर करता है? जब पानी की सप्लाई बहुत ज़्यादा हो, यानी पानी ज़्यादा मिकदार में हो तो उस टाइम वो स्टोर करता है। और जब पानी की डिमांड आ जाती है तो उस टाइम वो क्या करता है? रिलीज़ करता है। क्या करता है? रिलीज़ करता है। जब पानी ज़्यादा हो तो स्टोर कर देता है और जब पानी कम हो तो फिर वो रिलीज़ कर देता है। So this is called storage headwork. इसको स्टोरेज हेडवर्क क्यों कहा जाता है? कि पानी ज़्यादा होने के बाद ये स्टोर करता है और जब ज़रूरत पड़ जाती है तो फिर क्या कर देता है? ये खारिज कर देता है, रिलीज़ कर देता है। ठीक है, अब नेक्स्ट है डाइवर्जन हेडवर्क। स्टोरेज हेडवर्क तो हमने जो है ना रीड कर दिया। अब डाइवर्जन हेडवर्क क्या होता है? To divert required supply to canal from river. ये कह रहे हैं कि डाइवर्जन हेडवर्क वो हेडवर्क होती है, ठीक है, जो पानी को क्या करता है? डाइवर्ट करता है। डाइवर्ट मीन मोड़ता है, ठीक है, एक साइड पे मोड़ता है। रिक्वायर्ड सप्लाई जो हमें चाहिए कैनाल से, रिवर से कैनाल की तरफ, यानी to divert required supply of water to canal from river, river से कैनाल की तरफ, ठीक है। सो आगे है, इसकी दो टाइप है। नंबर एक, ए टेम्प्रोरी स्पर्स और बंद। स्पर्स और बंद, बंद क्या होता है? बंद मार्जिनल बैंक्स को हम क्या कह सकते हैं? स्पर्स कह सकते हैं। अगर आप थोड़ा सा देख ले डायग्राम में तो ये आपके साथ क्या है, ये ये स्पर्स है या बंद है, ठीक है। इसको मार्जिनल बैंक्स भी कहा जाता है, ठीक है। तो आगे फिर चलते हैं लेक्चर की तरफ। हाँ ठीक है, तो इसमें कहाँ पे है? हाँ, टेम्पररी स्पर्स और बंद, टेम्पररी स्पर्स बनाए जाते हैं which are temporary and constructed every year after floods. Flood के बाद हर साल ये बनाया जाता है। ये टेम्पररी तौर पर पानी को क्या करता है? स्टोर करता है, डाइवर्ट करता है, ठीक है, सॉरी स्टोर करना, डाइवर्ट करना है, ठीक है। परमानेंट वेयर और बैराज। वेयर्स क्या होता है, बैराज क्या होता है, आगे डिस्कस करेंगे डिटेल से वेयर और बैराज क्या है इस वीडियो में, ठीक है। आगे है diversion headworks are generally constructed on the perennial rivers. अब पेरिनियल क्या होता है? पेरिनियल नहरें, दवामी नहरें उसको कहा जाता है उर्दू में।
वो नहर है जो सारा साल उसमें पानी अवेलेबल होता है। This is called perennial canal ठीक है? ठीक है तो पेरिनियल रिवर्स वो दरिया है जो सारा साल उसमें पानी बहता है। तो diversion headworks are generally constructed on the perennial rivers perennial जो जिसमें सारा साल पानी बहता है which have adequate flow throughout the year जिस तरह इधर बता दिया कि थ्रू आउट द ईयर उसमें पानी अवेलेबल होता है। एंड देयरफॉर इसलिए there is no necessary of creating a storage reservoir तो इसलिए उस जगह पे स्टोरेज रिजर्वायर बनाने की कोई ज़रूरत होती नहीं है। क्यों नहीं होती है? क्योंकि वहाँ पे सारा साल पानी अवेलेबल होता है, ठीक है? तो ये स्टोरेज रिजर्वायर वहाँ पे बनाया जाता है जहाँ पे पानी की किल्लत होती है। बाज़ औक़ात होता है, बाज़ औक़ात नहीं होता है। जब ज़्यादा फ्लड आ जाते हैं तो पानी अवेलेबल हो जाता है। जब फ्लड नहीं होता है तो पानी अवेलेबल नहीं होता। सो उस जगह पे हम स्टोरेज रिजर्वायर बनाते हैं, स्टोरेज हेडवर्क बनाते हैं, ठीक है। लेकिन इस जगह पे ज़रूरत तो इसकी नहीं है, क्योंकि ये कह रहा है कि सारा साल उस उन दरियाओं में पानी अवेलेबल होता है। So this is called perennial rivers, ठीक है। नेक्स्ट के पेज की तरफ चलते हैं। दूसरा जो हमारे साथ है वो ये है, पर्पज़ इसकी क्या है। Number one, it rises the water level in the uh, river so that the command area can be increase. ये कह रहा है कि ये जो हेडवर्क होता है, ये इसका मकसद ये होता है कि ये वाटर की जो लेवल है उसको राइज कर देता है, ठीक है। यानी it rises the water level in the river, दरिया में जो पानी का लेवल होता है वो उसको क्या कर देता है, राइज कर देता है, उठा देता है, ठीक है, ज़्यादा कर देता है। So that the command area can be increase. हमारे साथ कमांड एरिया होता है वो ज़्यादा हो जाता है, इंक्रीज़ कर सकते हैं यानी, ठीक है। जब पानी का लेवल ज़्यादा होगा तो डेफिनेटली कमांड एरिया भी ज़्यादा ज़्यादा पानी को वो क्या करेगा, सैराब करेगा। So that's why. Number two जो है, it regulates the intake of water into the canal, ठीक है। ये रेगुलेट्स करता है पानी को, कभी कम कभी ज़्यादा, ठीक है। जितनी मिकदार में हमें चाहिए होता है तो हमें उस मिकदार में क्या कर देता है, प्रोवाइड कर देता है। कौन प्रोवाइड करता है? हेडवर्क। हेडवर्क का एक अफादियत पर्पज़ ये है, मकसद ये है कि जितनी मिकदार में आपको पानी चाहिए होती है इनटेक ऑफ वाटर, तो आपको प्रोवाइड कर सकते हैं उस टाइम, ठीक है। नंबर थ्री जो है, it controls the silt entry into the canal. अब सिल्ट क्या होता है? सिल्ट को हम उर्दू में बल कहते हैं, ठीक है। ये छोटे छोटे ज़रात होते हैं, अगर ये नहर के क्रॉस सेक्शन में चले जाए तो नहर का क्रॉस सेक्शन इससे तंग हो जाता है, जिससे जो है ना नहर से पानी फिर क्या करता है, बाहर आना स्टार्ट हो जाता है। तो हम क्या करते हैं कि सिल्ट एंट्री के ऊपर हम क्या कर देते हैं, कंट्रोल कर देते हैं ताकि ये सिल्ट ज़्यादा मिकदार में नहर के क्रॉस सेक्शन में ना चले जाए। तो इस वजह से अगर ये तामीर कर दे हेडवर्क तो इससे ये जो है ना ये कंट्रोल होते हैं। क्या चीज़ कंट्रोल होते हैं? सिल्ट एंट्री कंट्रोल होती है, यानी इट कंट्रोल्स कंट्रोल करता है the silt entry into the canal. Canal में जो है ना सिल्ट की एंट्री को कंट्रोल करता है। कौन? डाइवर्जन हेडवर्क, ठीक है। इधर हमने बता दिया डाइवर्जन हेडवर्क, हम डाइवर्जन हेडवर्क के ऊपर बात कर रहे हैं, ठीक है। Next four, it reduce fluctuation in the level of supply in river. ये फ्लक्चुएशन को यानी कम और ज़्यादा पानी को ये इस तरह नहीं करता है कि कभी कम होता है कभी ज़्यादा होता है। फ्लक्चुएशन मीन कम हो ज़्यादा, ठीक है। तो इट रिड्यूस इसको कम कर देता है। इस तरह नहीं होता है कि हर वक्त कभी ज़्यादा पानी होता है कभी कम पानी होता है, बल्कि ये मुतदिल कर देता है, ठीक है। और in the level of supply, level of supply जो होती है रिवर में, ठीक है। नंबर फिफ्थ जो है, it stores water over small periods of short supply. Short supply के लिए स्मॉल पीरियड में जो है ना ये पानी को स्टोर भी कर सकता है, ठीक है। लोकेशन ऑफ हेडवर्क्स, उसका लोकेशन कहाँ पे होना चाहिए? नंबर वन जो है दी टोरेंशियल, ठीक है, टोरेंशियल मूसलधार जो होती है, मूसलधार जहाँ पे मूसलधार बारिश होती है, तेज़ बारिश होती है, या रॉकी ज़मीन होती है, या माउंटेनियस स्टेज होता है, वहाँ पे क्या होना चाहिए? Very steep bed slope and high velocity. वहाँ पे जहाँ पे ज़्यादा बारिश होती है, रॉकी ज़मीन होती है, माउंटेनियस एरिया होता है, तो वहाँ पे तेज़ स्लोप होना चाहिए उसका बेड का, ठीक है। हेडवर्क अगर आप उधर बनाना है तो वहाँ पे उसका स्लोप बहुत तेज़ होना चाहिए जहाँ पे टोरेंशियल जो है ना एरिया हो, मींस जहाँ पे ज़्यादा बारिश होती हो और रॉकी ज़मीन हो, माउंटेनियस एरिया हो, ठीक है। तो वहाँ पे स्टीप क्या होनी चाहिए? स्टीप स्लोप होनी चाहिए, तेज़ स्लोप होनी चाहिए, ठीक है। Very steep bed slope, very steep bed slope का मतलब बहुत तेज़ स्लोप होना चाहिए एंड हाई वेलोसिटी है, और इसकी वेलोसिटी ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है, ताकि पानी जल्दी से आ, क्या हो जाए, निकल सके, ठीक है, यानी परकुलेट ना हो जाए। Number two, the sub mountainous or boulder stage. Sub mountainous जो नीम पहाड़ी सिलसिला होता है, वहाँ पे बोल्डर स्टेज में वहाँ पे क्या होना चाहिए? स्ट्रॉन्ग सबसाइल होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? स्ट्रॉन्ग सबसाइल होनी चाहिए। Flow and more percolation losses होनी चाहिए, परकुलेशन ज़्यादा पानी जज़ब नहीं होनी चाहिए, ठीक है। नंबर तीन, थ्रू स्टेज, ये इसका थ्रू स्टेज है। एलो एलोवियल एलोवियल प्लेन्स, एलोवियल यानी थ्रू स्टेज या एलोवियल प्लेन्स में एलोवियल्स मिट्टी की एक किस्म है, ठीक है।
अब most suitable bed slope is small and velocity is gentle, वहाँ पे मोस्ट सूटेबल बेड स्लोप होनी चाहिए और स्मॉल एंड वेलोसिटी is gentle यानी आहिस्ता होना चाहिए, ठीक है। इसकी डेल्टा स्टेज है नेक्स्ट, ठीक है, तो आगे फोर्थ इसका डेल्टा स्टेज हो गया। आगे चलते हैं नेक्स्ट वियर की तरफ। जिस तरह मैंने बता दिया थोड़ी देर पहले कि वियर और बैराज हम डिटेल से पढ़ने वाले हैं, तो अब आते हैं वियर के ऊपर। वियर क्या होता है? Weir, the weir is a hydraulic structure, ये एक हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर है कंस्ट्रक्टेड अक्रॉस दी रिवर। ये रिवर के अक्रॉस खड़ा किया जाता है टू राइज इट्स वाटर, ये राइज करता है पानी को, its water level and divert the water into the canal. इसके दो फायदे हो गए। कह रहा है कि जो वेयर होता है वो पानी के बिल्कुल परपेंडिकुलर एक दीवार बनाया जाता है। जिस तरह यहाँ से ये अगर यहाँ से रिवर है, पानी आ रहा है, ठीक है, तो इसके सामने से आपने एक दीवार खड़ा कर दिया, ठीक है। इसका मकसद क्या हो गया? इसका मकसद ये हो गया कि एक तो पानी का लेवल में इजाफा हो गया, क्योंकि दीवार पानी को क्या करेगा, रोकेगा। जब रोकेगा तो पानी के लेवल में इजाफा होगा, ठीक है। और डाइवर्ट, और दूसरी बात यह कि ये पानी को डाइवर्ट करने के लिए भी बनाया जा सकता है, to divert the water into the canal. Canal की तरह अगर आपने पानी डाइवर्ट करना है तो ये भी बना सकते हैं, यानी इससे भी ये फ़ायदा भी आप ले सकते हैं। If a weir also stores water for tiding over small periods of short supply, it is called a storage weir. अगर एक वेयर है उसमें यह खासियत है कि वो स्मॉल स्मॉल वक्त के लिए, ठीक, ठीक है, थोड़े अरसे के लिए पानी को स्टोर कर सकते हैं, तो उसको हम स्टोरेज वेयर कह सकते हैं। The main difference between a storage weir and dam is only in height. जो मेन डिफरेंस है स्टोरेज वेयर में और डैम में वो ये है कि वो हाइट की वजह से है, ठीक है। कि क्यों? क्योंकि and duration for which supply is store, जितनी ड्यूरेशन के लिए वो पानी को क्या कर सकता है, स्टोर कर सकता है। तो डेफिनेटली बैराज जो है, आगे नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। बैराज क्या होता है? बैराज थोड़ा सा वेयर से डिफरेंट है। मैं सिंपल अगर आपको बता दूं, आपने ये पानी है, रिवर है, दरिया है, और इसके सामने आपने दीवार खड़ा कर दिया। दीवार जब खड़ा कर दिया, इस दीवार के ऊपर अगर आप ऊपर स्लूस गेट बनाए, ठीक है, स्लूस गेट बनाए, और जितनी पानी की मिकदार आपको ज़रूरत हो तो आप छोड़ते जाए, और जित जब पानी की मिकदार की ज़रूरत ना हो सप्लाई बंद किया जाए स्लूस गेट के ज़रिए, तो दिस इज़ कॉल्ड बैराज। अगर ओनली सिर्फ आप दीवार खड़ा कर दे, इसके ऊपर बाज़ औक़ात पानी ऊपर भी आ जाता है और फ्लो कर देता है, so this is called weir. तो वेयर और बैराज में ये फ़र्क है। तो बैराज सिमिलर टू वेयर, ये सिमिलर टू वेयर होता है लेकिन इसके ऊपर गेट होते हैं, but the heading of water, ठीक है, is affected by the gates alone. ये देखो जिस तरह मैंने बता दिया कि ये गेट्स की वजह से इसकी जो हेडिंग है वो अफेक्ट करता है वाटर की, ठीक है। अब no solid structure across river, इसका कोई सॉलिड स्ट्रक्चर नहीं है, सॉलिड स्ट्रक्चर वही रिवर होता है और इसके ऊपर गेट बनाए जाते हैं। और flood flow is control by gates. Flood flow जो होता है, जिस तरह मैंने आपको बता दिया कि फ्लड फ्लो हम कंट्रोल करते हैं, किससे कंट्रोल करते हैं, गेट्स की मदद से कंट्रोल करते हैं। यानी गेट्स अगर वेयर के ऊपर आप बना दें तो वेयर के ऊपर गेट्स बनाने से उसका जो फ्लड फ्लो होगा वो कंट्रोल होगा। यानी जब पानी ज़्यादा हो तो गेट्स बंद कर ले तो आपके साथ पानी स्टोर होगा, और जब पानी की ज़रूरत आपको महसूस हो जाए तो गेट खोल दे, जितना आपने खोलना है, सेमी खोलना है, पार्शली खोलना है, जितना भी आपने खोलना है, फुल खोलना है, तो जितना पानी आपको ज़रूरत हो तो आप उतना पानी आप ले सकते हैं इजीली, इसमें कोई मसला नहीं है, राइट। नेक्स्ट स्टेप जो है वो less silting and better control over the water level. Water level के ऊपर ज़बरदस्त कंट्रोल होता है और लेस सिल्टिंग होता है। अब ज़्यादातर जो डैम होते हैं या कोई भी हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर, वहाँ पे सिल्टिंग बहुत ज़्यादा जमा होती है, ठीक है। तो हम कोशिश करते हैं कोई ऐसा स्ट्रक्चर में कोई ऐसा जो है ना ये काम कर दे कि वहाँ पे सिल्टिंग जमा ना हो जाए, ठीक है। लेकिन फिर भी जमा होते हैं, लेकिन हम कोशिश, हमारा कोशिश ये होता है कि सिल्टिंग ज़्यादा जमा ना हो जाए, क्योंकि सिल्टिंग के बहुत ज़्यादा नुकसानात होते हैं। फिर उसको निकालना और मेंटेन करना स्ट्रक्चर को तो ये काफ़ी मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट है कॉस्टलियर देन वेयर्स, ये कॉस्टलियर होता है देन वेयर से, ठीक है, थोड़ा सा महंगा होता है। फिर आज डेफिनेटली इसके ऊपर गेट बनाए जाते हैं तो ये थोड़ा सा महंगा होगा वेयर से। नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, फोर्थ। फोर्थ हमारे साथ क्या है, लेआउट ऑफ डाइवर्जन हेडवर्क्स। इसका ये लेआउट है, यानी डाइवर्जन हेडवर्क वैसे होता किस तरह है, तो ये अगर आप देख लें तो ये एक हमारे साथ रिवर या केनाल रिजर्वायर साइड है जहाँ से पानी आता है, ठीक है। यू एस हमने लिखा है, यू स्लैश एस लिखा है, U S U slash S का मतलब है अपस्ट्रीम साइड, ये अपस्ट्रीम साइड यहाँ से पानी आता है, और ये डी स्लैश एस लिखा है, ये डाउन स्ट्रीम साइड है जहाँ से पानी बहता है, ठीक है, यहाँ से पानी आता है फिर यहाँ से बहता है, ठीक है। अब ये क्या है, ये जो है जिस तरह मैंने आपको बता दिया अभी कि वेयर गेट्स है, ये गेट वेयर है और इसके ऊपर गेट्स बनाए गए हैं, ठीक है। और ये जो नीचे नज़र आ रहा है ये वेयर है, वेयर के ऊपर हमने अगर गेट बना दिया तो बैराज बन गया, अगर सिर्फ ओनली जो है ना दीवार है तो वो ओनली वेयर है, ओनली दीवार ओनली वेयर। अगर गेट बना दिया तो वो क्या हो गया, बैराज हो गया। तो ये इसकी गेट है जो खाने खाने नज़र आ रहा है प्लान में, जो हमने आपको ज़ाहिर, ये इसका प्लान है, राइट। अगर सिंपल अल्फाज में आपको कह दूँ लेआउट या प्लान, हम ऊपर से देख रहे हैं कि इसका स्ट्रक्चर किस तरह होता है डाइवर्जन, डाइवर्जन हेडवर्क का, ठीक है। तो ये डाउन स्ट्रीम साइड है, ये वेयर गेट है, ठीक है, ये जो नज़र आ रहा है, ठीक है, ये वन टू थ्री ये वेयर गेट है और ये वेयर है। और ये क्या होता है, ये फिश लेडर होता है, इसमें मछलियाँ वगैरह क्या करते हैं, आगे पीछे मूवमेंट कर सकती है, ठीक है, फिश लेडर, ठीक है। और ये इस तरह स्टेप बाय स्टेप बनाए जाते हैं, यानी एक दीवार फिर इधर से एक दीवार, क्योंकि इसके दरमियान में अगर ये बिल्कुल ओपन बनाया जाए तो इस पानी में, इस जगह में पानी का इतना स्पीड होता है कि मछली फिर दोबारा अंदर एंट्री नहीं कर सकते, ठीक है। तो इस वजह से इसको स्टेप बाय स्टेप बनाया जाए, यानी ऐसे, ठीक है, इस तरह दीवार और इस तरह दीवार, ताकि मछलियों के लिए आसानी रहे, ठीक है, हम्म, मछली आसानी से इसमें इधर उधर मूवमेंट कर सके। और इसके साथ एक दीवार होता है जिसको डिवाइड वाल कहा जाता है, ठीक है, डिवाइड वाल, ये एक स्ट्रक्चर है, डिवाइड वाल साथ फिश लेडर है, ठीक है। अब ये जो जिस तरह मैंने आपको बता दिया ऑफ टेकिंग केनाल है, ऑफ टेकिंग केनाल मीन दूर से थोड़ा सा दूर है, साइड पे ऑफ टेकिंग केनाल, यहाँ से ये पानी ले रहे हैं, ठीक है, इस तरह जिस तरह हमने तीर के निशान से शो भी किया है, ठीक है। और ये केनाल रेगुलेटर है। रेगुलेटर क्यों कहा जाता है इसको? क्योंकि ये पानी को रेगुलेट करता है, कभी ज़्यादा कभी कम, जितनी मिकदार में आपको चाहिए होता है तो उतनी मिकदार में आप गेट खोल सकते हैं और ओपन ओपन कर सकते हैं और बंद कर सकते हैं। ज़्यादा पानी की ज़रूरत तो ज़्यादा गेट खोल दे, कम पानी की ज़रूरत तो कम गेट खोल दे। तो ये कैनाल रेगुलेटर इसको इसलिए कहा जाता है, राइट। और ये आपके साथ क्या है, इसको मार्जिनल बैंक हम कहते हैं, पुश्ते। ये जो है ना पानी को रोकते हैं। असल जो है ना पार्ट्स तो इसकी ये है कि ये पानी को कंट्रोल करता है, ठीक है। तो इसको मार्जिनल बंद या मार्जिनल बैंक इसको एम्बैंकमेंट भी कह सकते हैं। जॉइन टू हाई काउंटर, ठीक है। और ये इसके ये जो है ये वाला है और साथ में ये वाला स्ट्रक्चर है, ये गाइड बैंक इसको कहा जाता है। ये गाइड बैंक हो गया और ये एक ये और एक ये मार्जिनल बैंक इसके हो गया, ये गाइड बैंक हो गया, ये ऑफ टेकिंग केनाल हो गया, ये हेड रेगुलेटर हो गया, ये आपके साथ डिवाइड वाल, ठीक है, ये और साथ में इसके साथ फिश लेडर और साथ में ये वेयर दीवार, ठीक है, और दीवार के ऊपर गेट बैराज बन गया। सो ये layout of the head works था, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट आपको समझ आया होगा। अगर फिर भी कोई मसला हो तो आप मुझे जो है ना बैक रिस्पॉन्स दे सकते हैं कि कोई मसला हो तो फिर हम जूम मीटिंग अरेंज कर रहे हैं तो उसमें हम गुफ्तगू करेंगे डिटेल से।